Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी प्यारे Goenkans का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज के प्रसंग में हम अभ्यास करेंगे जो आपकी पुस्तक महकती रजनीगंधा से लिया गया है, पृष्ठ संख्या 21, यानी जो आपने कहानी पढ़ी मोटू राम ने खाए लड्डू, आज हम उसी कहानी का अभ्यास करेंगे। सभी बच्चे ध्यान दें, नीचे दिए गए तीन शब्द अर्थ सभी बच्चे अपनी पुस्तिका पर लिखकर याद करेंगे। और प्रश्न उत्तर जो दिए गए हैं प्यारे बच्चों, दो प्रश्न उत्तर आप सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तिका पर लिखेंगे। शुरू करते हैं। शब्द दिया गया है गपागप। गपागप का अर्थ क्या है Goenkans? जल्दी जल्दी। दूसरा शब्द तोंद। तोंद का अर्थ क्या है बच्चों? बाहर निकला हुआ पेट। तीसरा शब्द फूल गई। फूल गई का क्या अर्थ है Goenkans? जी हाँ, मोटी हो गई। आशा है सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तक पर देख रहे हैं पृष्ठ संख्या 21। प्रश्न अब नीचे दिए गए हैं प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न, मोटू राम जी कहाँ गए थे? जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं, कहानी में आपने पढ़ा, तो प्यारे बच्चों मोटू राम जी कहाँ गए थे? जी हाँ, मोटू राम जी गांव अपने भाई के घर शादी पे गए थे। तो प्यारे बच्चों, ऊपर प्रश्न दिया गया है, नीचे इसका उत्तर लिखा हुआ है जो मैंने आपको पढ़ के बताया। दूसरा प्रश्न दिया गया है, मोटू राम ने चाय के साथ एक ही लड्डू क्यों खाया? तो प्यारे बच्चों, सभी बच्चों को उत्तर पता है कि मोटू राम ने चाय के साथ एक लड्डू क्यों खाया। जी हाँ, मोटू राम ने चाय के साथ एक लड्डू इसलिए खाया क्योंकि वह सबके सामने शर्मा गए। प्यारे Goenkan, जैसा कि कहानी में आप सभी बच्चों ने पढ़ा था, मोटू राम मिठाइयों का बहुत शौकीन था, मगर जब वो शादी पे गया, उनको मिठाइयाँ खाने के लिए दी, तो वो सबके सामने एक ही लड्डू खा पाया क्योंकि उनको सबके सामने शर्म आ गई। तो आशा है सभी बच्चों को मेरा बताया हुआ कार्य समझ में आया। प्यारे Goenkans, जैसा कि मैंने आपको बताया, शब्द अर्थ आप अपनी पुस्तिका पर लिखेंगे और याद भी करेंगे। साथ ही साथ ये जो दो प्रश्न उत्तर यहाँ दिए गए हैं आज के कार्य में, इन दो प्रश्न उत्तरों को आप अपनी हिंदी की पुस्तिका पर लिखेंगे और शब्द अर्थों को लिखेंगे और याद करेंगे। आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।